Question number 4. A plane is flying at the height of 5,000 meter above the area level. At a particular point, it is exactly above a submarine floating 1,200 meter below the sea level. यानि कि देखो ये हमारा sea level है, यानि कि जमीन है, हना? आर्थ है, यहां से 5,000 meter से की उपर दूरी पर एक plane उड़ रहा है. देखो किता सुन्दर plane बनाया है, आपके लिए special. ओके और उससे, कहां से at a particular point, it is exactly above a submarine floating 1,200 meter below. अब देखो नीचे, बिलकोँ sea level से just नीचे, कितनी दूरी पर submarine का मतलब होता है, वो जो पानी के अंदर, चलती है न, जिसे बोलते हैं, पंडू भी बोलते हैं, जो पानी के अंदर जिसके अंदर बैठ जाते हैं, और हम पानी के अंदर जाके घुन के आ जाते हैं. तो ये किती दूरी पर है 1200 नीचे below the level यानि कि just इस तरह से इधर 500 जब हम जमीन के उपर होते हैं तो उसे हम plus में लेते हैं हमेशा और अगर हम under the level होते हैं यानि कि नीचे जाते हैं तो उस value को हमेशा हम minus लेते हैं ये याद रखना अब चलो हम solution करते हैं अब देखो मैंने आपको बताया जब हम उपर होते हैं तो हम क्या करते हैं हमेशा उस value को positive लेते हैं अगर हमें positive negative में कुछ देखना हो बिल्कु सही और अगर हम ground levels के नीचे यानि कि कहा होते हैं पानी की तरफ होते हैं हम उस number को हमेशा negative लेते हैं ओके लेकिन मैंने तो ये पुछा न यहां से लेके यहां तक total distance कितना है तो ये वाला तो हुआ 500 5000 ये वाला हुआ 1000 तो 5000 प्लस 1000 यानि कि इस submarine और इस aeroplane के बीच में distance कितना है इन दोनों को प्लस करके तो निकलेगा 6200 मीटर तो दिस इस यार आंसर अब आप देखो आपके प्रैक्टिस के लिए दो कोशन दिये हैं अब आप इनको ट्राइ करो और अपने अपने आंसर चेक करो कि अपने आंसर कर दो आग रेता है प्रफ़ ज कर दोगा नहीं कर दो अपंग है इस वे बुप्रों आपने चेंग है